फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज फिर से लेके आए एक नया आइडिया। तो आज मैं यूज़ करने वाली इस तरीके से पुराना सर्दियों वाला सूट और सिर्फ एक कट लगा के दो रेक्टेंगल पीसेस सिंपल एक सिंपल सा कट लगाएँगे और हम बनाने वाले हैं बहुत ही सुंदर बैग। तो सिर्फ एक कट लगा के हम बनाएँगे इस ट्रैवल बैग को। जी हाँ, सिर्फ दो रेक्टेंगल पीसेस लेने हैं, उसे साइडों से छोटा कट लगाना है और ये हमारा बड़े साइज़ का ट्रैवल बैग बन के रेडी हो जाता है। तो इसे बनाना इतना आसान है कि आप भी कहेंगे कि इतनी इजी तरीके से बन गया। दो बड़ी फ्रंट फ्रंट में मैंने इसके पॉकेट्स बनाई हैं, दो बड़ी जिपर पॉकेट इसके बैग के अंदर की तरफ हैं। काफ़ी अच्छे साइज़ का बना है और देखिए इस तरीके से पुराना सूट तो हर किसी के पास होता है, तो आप इस तरीके से कोई भी पुराना सूट आपके पास जो अच्छी कंडीशन में हो उससे इस तरीके से बैग बना सकते हैं। तो ये मैंने यूज़ किया है सर्दियों वाला थोड़ा मोटा सूट। तो देखिए कितनी अच्छी वाइट पॉकेट यहाँ हमारे बाहर की तरफ है। तो वैसे तो अभी मैं आपको इंची टेप से इसका नाप बता देती हूँ कि कितना इसका नाप आया है। देखिए तो दो बड़ी पॉकेट बाहर की तरफ, दो जिपर पॉकेट अंदर की तरफ, ऊपर की तरफ से जिप, स्ट्रैप और साइडों से काफ़ी अच्छा इसका साइज़ बना है। तो चलिए मैं आपको इसका साइज़ बता देती हूँ एक बार कि किस साइज़ का हमारे पास ये बन के रेडी हुआ है। तो देखिए सिर्फ दो रेक्टेंगल पीसेस को हमने इस तरीके से कट किया कि हमारा ये बैग बन के रेडी हो जाता है। तो बैग बनाने का, ट्रैवल बैग बनाने का ये सबसे इजी तरीका है। तो ये हो गया हमारा बैग। तो अब एक बार मैं वैसे आपको इसमें स्पेस दिखा देती हूँ कि अंदर मैंने इसमें कितने सारे कपड़े रखे हुए हैं, देखिए, जिससे आपको थोड़ा और इसका साइज़ का अंदाज़ा आ जाएगा कि कितने अच्छे साइज़ का बैग बना है और कितना प्यारा हमारा ये बैग बन के रेडी होता है। तो काफ़ी सारे आपके इसमें देखिए मैंने कपड़े रख के दिखा दिया आपको स्पेस के लिए। और अंदर की तरफ देखिए दो बड़ी बड़ी ज़िपर पॉकेट्स मैंने इसकी बनाई हैं। ये भी काफ़ी अच्छी साइज़ की दो बड़ी ज़िपर पॉकेट हैं। बनाना सीखते हैं। तो देखिए मैंने सूट में से कट कर लिए इस तरीके से दो पीसेस। तो बस ये दो ही पीसेस चाहिए हमें बैग बनाने के लिए। और इसमें नीचे की तरफ लाइनिंग, बीच में राइस बैग प्लास्टिक वाला और उसके ऊपर सूट का कपड़ा रखना है, फिर पिनअप करना है और सिलाई लगा के सिंगल पीसेस रेडी कर लेने हैं। तो दोनों पीसेस को मैंने देखिए इसी तरीके से राइस बैग बीच में डालते हुए रेडी कर लिया है। तो दो पीसेस आ गए हमारे पास। अब सबसे पहले हम इसे शेप देंगे। तो शेप आपको किस तरफ से देनी है देखिए 25 इंच वाली साइड से आपको फोल्ड करना है और फोल्ड करने के बाद दोनों कॉर्नर से आपको फोर बाय फोर इंच का स्क्वायर बनाना है और आपको उसे कट कर लेना है। तो सेम ऐसे इस कॉर्नर से और ऐसे इस कॉर्नर से, तो दोनों कॉर्नर से हम इसमें इसी तरीके से स्क्वायर बना लेंगे। अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो ये हमारी बैग की शेप आ गई। सेम ऐसी ही शेप हमें दूसरे वाले पीस पे भी देनी है, तो उसके ऊपर हम इसे रखेंगे और कट कर लेंगे इसे।
तो ये भी मैंने कट कर लिया। तो दो जो पीसेस मैंने लिए थे स्टार्टिंग में, उन्हें मैंने राइस बैग डाल के रेडी कर लिया और साइड से कट लगा लिया। जस्ट अभी सिंपल इतना ही किया है। तो चलिए अब हम बनाते हैं इसके लिए पॉकेट। तो पहले हम बनाएँगे इसके फ्रंट के लिए पॉकेट्स। तो दो पॉकेट्स मैं इसके आगे की तरफ लगाऊँगी। तो eight by eight inch into eight by eight inch की दो पॉकेट्स ली हैं और सेम साइज़ की लाइनिंग लेनी है। कपड़े को रखना है इस तरीके से लाइनिंग के ऊपर, सीधी तरफ अंदर की तरफ, और अच्छे से बिठाते हुए दो साइड से आपको इस पर सिलाई लगा लेनी है। फिर आपको कर लेना है इसे सीधा, और सीधा करने के बाद चारों तरफ इस पर टॉप स्टिच लगा लेना है। चारों तरफ इस पर टॉप स्टिच लगा लीजिए। तो ये हो गई हमारी दोनों पॉकेट्स रेडी। तो eight by eight inch, eight point five inch into eight point five inch की दो पॉकेट्स। अब लगानी किस नाप से है? सबसे पहले आपको लेना है सेंटर पॉइंट। पूरा लंबाई में सेंटर पॉइंट का निशान लगाया। उसके बाद यहाँ से आपको निशान लगाना है फाइव इंच का। तो ये मैंने लगा लिया फाइव इंच का निशान। और अब रखनी है आपको पॉकेट। पॉकेट का भी आपको सेंटर पॉइंट ले लेना है और बिल्कुल बीच में सेंटर में आपको पॉकेट को रख देना है और तीन तरफ से आपको इस पर सिलाई लगा लेनी है। तो तीन तरफ से सिलाई लगा ली, यहाँ से ओपन है। तो एक बार मैं दिखा देती हूँ आपको किस तरफ से मैंने ओपन साइडेड रखी है, कैसे पॉकेट लगाई है। तो ये देखिए, ये है मेरी 25 इंच वाली साइड और यहाँ पे मैंने पॉकेट लगाई है। अब हमें लगानी है इसमें स्ट्रैप। तो मैं यूज़ कर रही हूँ रेडीमेड स्ट्रैप। आप चाहें तो कपड़े को फोल्ड करके बना सकते हैं, पर रेडीमेड स्ट्रैप सस्ती भी पड़ती है और मजबूत भी होती है। तो अब हम इसे लगा लेते हैं स्ट्रैप को। कहाँ पे लगानी है? ये जो हमारे रफ एजीज है देखिए, यहाँ पे हम लगाएंगे स्ट्रैप को। फोल्ड करेंगे, इसके ऊपर रखेंगे और हम इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों पे आपको इसी तरीके से सिलाई लगानी है। दोनों तरफ हम स्ट्रैप को जॉइन करके रेडी कर लेंगे। तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली, स्ट्रैप भी जॉइन होगी और आगे की तरफ पॉकेट भी लग गई। सेम ऐसे ही दूसरे वाले पीस पे भी आपको पॉकेट और स्ट्रैप को लगा के रेडी कर लेना है। ये देखिए दोनों पीसेस रेडी हो गए। अब हम बनाते हैं इसके अंदर के लिए पॉकेट्स। तो दो जिपर पॉकेट हम अंदर बनाएंगे। तो दो पीसेस लिए हैं, इसके मेज़रमेंट आपको बता देती हूँ क्या लिए हैं मैंने। चौदह इंच, एट पॉइंट फाइव इंच। अब हमें इस पर ज़िप लगानी है, तो हमें दो ज़िप चाहिए। तो एक ज़िप ली मैंने, ये ज़िप मैंने ली है ट्वेल्व पॉइंट फाइव इंच की और इसे हमें साइडों से फिनिश करना है सिंपल पट्टी से।
तो दो पट्टियाँ ली है मैंने यहाँ पे 3.5 इंच 2.5 इंच और ज़िप को हम साइडों से फिनिश कर लेंगे पट्टी से। सीधी तरफ़ अंदर की तरफ़ रखनी है, साइड से कपड़े को फोल्ड करना है और आपको सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद दूसरी तरफ़ को आपको टर्न कर लेना है और इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए फिनिश कर लेना है। सेम ऐसे ही आपको ज़िप को दूसरी तरफ़ से भी फिनिश कर लेना है। तो दोनों ज़िप हमारी फिनिश हो गई हैं इसी तरीके से। अब ज़िप को अटैच कर लेते हैं। सीधी तरफ़ अंदर की तरफ़ करनी है और ऊपर की तरफ़ आपको इस पर सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद पलटते हुए आपको टॉप स्टिच लगा लेना है दोनों में। तो दोनों ज़िप को हमने देखिए इसी तरीके से पॉकेट्स को रेडी कर लिया है। अब हम पॉकेट लगा लेते हैं अपने इसके साथ। तो दो मिनट स्ट्रैप को मैं यहाँ पिनअप कर देती हूँ ताकि ये बीच में मेरे सिलाई के ना आए। अब हम इसे कर लेते हैं दूसरी तरफ़ को टर्न और यहाँ पे मैंने पॉकेट के निशान लगाए हैं। सबसे पहले सेंटर पॉइंट, उसके बाद यहाँ से फाइव इंच का पॉइंट लगाना है। उसके बाद जिपर वाली पॉकेट जो हमने बनाई है उसे रखना है। इसका भी सेंटर पॉइंट लेना है और बिल्कुल बीच में नीचे की तरफ़ यहाँ पे रखते हुए देखिए, चारों तरफ़ से, तीन तरफ़ से आपको इसे फोल्ड कर लेना है। यहाँ से फोल्ड किया, यहाँ से, और चारों तरफ़ आपको सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए चारों तरफ़ सिलाई लगा ली और ये हमारी ज़िपर पॉकेट बिल्कुल रेडी हो गई है। सेम ऐसे ही आपको ज़िपर पॉकेट जो हमारा दूसरे वाला पीस है उस पर भी लगा लेनी है। तो दोनों पीसेस हमारे इसी तरीके से रेडी हो जाएँगे। तो देखिए दोनों पीसेस को मैंने रेडी कर लिया। तो जस्ट सिंपल स्टार्टिंग में दो रेक्टेंगल पीस लिए थे, साइड से कट लगाया है और दो पॉकेट्स उसमें मैंने लगा ली हैं। तो चलिए अब इसे आगे बनाते हैं। अब हमें ऊपर की तरफ़ से यहाँ से जहाँ पे ओपनिंग है, पॉकेट ऊपर की तरफ़ है, वहाँ पे हमें इसे पाइपिंग से फिनिश करना है। तो यहाँ पे लगाएँगे हम पट्टी और इस पर सिलाई लगा लेंगे। फिर पलटते हुए हम इस पर पाइपिंग जैसी बना लेंगे। देखिए सेम इसी तरीके से आपको पाइपिंग लगा के दूसरे वाला पीस भी रेडी कर लेना है। ये वाला ऊपर की तरफ़ यहाँ पे पाइपिंग से फिनिश कर लीजिए। तो दोनों पीसीस को देखिए मैंने इस तरीके से पाइपिंग से फिनिश कर लिया है। अब हमें इसमें ऊपर की तरफ़ ज़िप लगानी है। तो पाइपिंग से फिनिश कर लिया, अब ज़िप लगाना भी इजी होगा। तो बता देती हूँ ज़िप कैसे लगानी है। देखिए तो दोनों पीसेज आ गए हमारे पास। स्टार्टिंग में जो हमने कट किए थे पॉकेट्स के साथ ज़िप ले ली। ज़िप को रखना है नीचे और ये जो हमने पाइपिंग के साथ रेडी किया है इसके ऊपर रखना है और इस पर आपको टॉप स्टिच लगा लेने हैं। तो एक सिलाई ऊपर की तरफ, एक नीचे की तरफ, इस पर सिलाई लगा लीजिए। तो अच्छे से बिल्कुल पक्के से सिलाई लगा ली। दूसरा पीस भी रखना है और इस पर भी आपको सिलाई लगा लेनी है।
तो देखिए मैंने सिलाई लगा ली, अब हमें इसे इस तरीके से फोल्ड करना है और हम इसकी साइडों वाली सिलाई लगाएँगे। तो स्ट्रैप को अंदर की तरफ़ डालते हुए ये देखिए, टू और थ्री, तीनों सिलाइयाँ लगा लीजिए। तो तीनों सिलाइयाँ लगा ली, अब हम इसका बेस बना लेते हैं। उससे पहले हम इसे पाइपिंग वाली पट्टी से रफ एजिस को फिनिश कर लेते हैं। तो ये ऑप्शनल है, अगर आप फिनिश करना चाहते हैं तो रफ एजिस फिनिश कर सकते हैं। तो तीन पट्टियाँ मैं तीनों तरफ़ लगाऊँगी और रफ एजिस को फिनिश कर लूँ। ये देखिए रफ एजिस को फिनिश कर लिया है सिंपल पाइपिंग से। अब हमें इसके कॉर्नर्स बनाने हैं तो एक एक कॉर्नर पकड़ते रहना है और चारों कॉर्नर्स पे आपको सिलाई लगा लेनी है। तो ये हमारी बैग की शेप आ जाएगी। टू और सेम इसी तरीके से थ्री और फोर। तो चारों सिलाइयाँ लगाने के बाद ये हमारी बैग की शेप आ जाएगी। अब रफ एजिस को हम फिनिश कर लेंगे पाइपिंग से, जैसे हमने पहले फिनिश किया था। तो चारों कॉर्नर्स को इसी तरीके से पाइपिंग से फिनिश कर लीजिए। तो देखिए चारों कॉर्नर पाइपिंग से फिनिश कर लिए तो बिल्कुल फिनिशिंग के साथ ये हमारा बैग देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अंदर की तरफ़ इसमें दो बड़ी बड़ी पॉकेट्स बन गई हैं हमारी जिपर पॉकेट्स। तो दो बड़े साइज़ की पॉकेट अंदर की तरफ़ दे दी है सामान रखने के लिए और बाहर की तरफ़ भी मैंने इसमें दो छोटी पॉकेट्स बनाई थी। तो अब हम इसे कर लेते हैं यहाँ से सीधा और इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ तो ये देखिए इस तरीके से आया है इस बैग का फाइनल लुक। तो कितना प्यारा देखिए हमारा ट्रैवल बैग बन के रेडी हो गया। तो सिंपल सा सूट, सिंपल दो rectangle pieces, just four cuts और ये हमारा प्यारा सा बैग बन के रेडी हो जाता है। तो कितनी जल्दी बन गया, बनाने में भी बहुत आसान था। तो I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी और इजी भी लगी होगी। तो चार पॉकेट्स के साथ दो बड़ी पॉकेट बाहर, दो बड़ी जिपर पॉकेट अंदर की तरफ़। तो देखिए प्यारा सा हमारा ट्रैवल बैग हो चुका है बिल्कुल रेडी। तो अब एक बार मैं नाप बता देती हूँ। वैसे तो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में इसका नाप बताया हुआ था आपको, फिर भी एक बार दोबारा से मैं इसको आपका रेडी नाप बता देती हूँ कि कितने साइज़ का मेरे पास ये बन के रेडी हुआ है। तो देखिए कितनी बड़ी पॉकेट बाहर की तरफ़ बनी है। तो यहाँ से देखिए आपको अंदाज़ा लग जाएगा और काफ़ी अच्छे बड़े साइज़ का हमारा ये बैग बना है। तो बिल्कुल रेडी हो गया, फाइनल लुक कितनी अच्छी आ रही है। और इस तरीके के सूट हम सभी के पास होते हैं। तो सर्दियों वाला थोड़ा मोटा सूट पड़ा है, आ, ये थोड़ा कॉर्ड्रॉय टाइप वेलवेट टाइप में सूट था जिसका मैंने बैग बनाया, तो काफ़ी अच्छा ये बैग बना है। तो इसका नाप भी आपको एक बार बता देती हूँ, देखिए आराम से। तो काफ़ी अच्छे वाइट साइज़ का बना है देखिए, और बनाने में कितना आसान था। I hope आपको भी इसका तरीका बनाने का बहुत इजी लगा होगा। तो ये ट्रैवल बैग बनाने का सबसे इजी तरीका मैंने आज आपको बताया है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thank you.